नमस्कार जी, मैं मंजू। आज जनवरी की तीस तारीख है और 21 दिसंबर को मैंने जो वीडियो बनाया था उसमें मैंने अपनी छोटे से पोट में लगी हुई कैमोमाइल की सीडलिंग्स दिखाई थी। तो ये वही Chamomile flowers हैं जिनसे Chamomile Tea बनाई जाती है इनके फूलों से। तो उसके बारे में मैंने वीडियो नंबर 1354 में जानकारी दी थी। तो मैं वीडियो का लिंक भी डाल दूँगी तो आप देख सकते हैं वो वीडियो। तो जब मैंने ये वीडियो बनाया था, मैंने बताया था, share kiya था आपसे कि मैंने चार November को, सॉरी 9 November को मैंने इस छोटे से पोट में जो है सीड लगाया था और चार दिन में germination start हो गई थी। और जब मैंने 21 दिसंबर को वीडियो बनाया था तो तब डेढ़ महीना भी नहीं हुआ था और उससे पहले से ही इस पर फूल आना स्टार्ट हो गए थे। तो क्योंकि ये मैंने मेरे गार्डन में ये जो कैमोमाइल के हैं, मेरे प्लांट्स जो हैं फर्स्ट टाइम लगे हैं। वैसे तो लास्ट ईयर भी मैंने grow किए थे, तो उस टाइम क्या हुआ था कि last to last year grow किए थे तो उस टाइम वो कोई भी नहीं निकला था, सीड सही नहीं होगा, तो मेरे फ्रेंड ने सीड दिए थे। तो इस बारी खूब सारे प्लांट्स मेरे निकल आए। तो मैंने फिर 21 दिसंबर के दिन इसकी जो पौध कुछ कुछ मैंने के के गमलों में, छोटे छोटे गमलों में जो ट्रांसप्लांट की। तो डेढ़ महीने में ही सीड सो करने के डेढ़ महीने के बाद ही इसमें flowers आना स्टार्ट हो गए। तो तब से लगातार फूल देखिए, ढेरों फूल इस पे आ रहे हैं और अब फूल इस पे खिल रहे हैं तो इसकी care कैसे करनी है। जैसे ये हमारे flowers हैं ना, तो ये हमें harvest कर लेने चाहिए। अगर हम इन्हें harvest नहीं करते हैं तो यही इसका जो बीच वाला जो हिस्सा दिख रहा है ना, ये इसका सीड होता है। तो सीड जब मैंने grow करना सिखाए थे आप, आपको लास्ट टू लास्ट ईयर, तो वही वाला सीड होता है, बिल्कुल बारीक बारीक ये सेंटर के हिस्से में ये जो लगा हुआ है। तो इसको अब हम harvest कर सकते हैं, नहीं तो ये अपने आप ही झड़ जाते हैं। और इसी को सुखा के फूलों को चाय बना सकते हैं और जैसे ये फ्रेश flowers हैं इनकी भी चाय बना सकते हैं। तो खिलते हुए बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं। तो ये जो फूल खिले हैं, ये जो मैंने गमले में जो सीडलिंग जिसमें तैयार की थी, तो वो इसमें मैंने कोई पाँच छः, छोटा सा पोट है, ये पोट आपको ये दिख रहा होगा, छोटा सा पोट है और आ, आ, मेरे ख्याल से पता नहीं पाँच इंची का पोट है ये, इसमें मैंने लगाए थे। तो इसमें कोई पाँच छः पौधे मेरे लगे होंगे, रह गए। तो बाकी छोटे छोटे पोट्स में मैंने, ये भी छोटा एक पोट है, इसमें मैंने दो प्लांट लगाए हुए हैं। तो एक में अभी ये खिलना कुछ स्टार्ट हो गए हैं और एक में अभी बड्स बन रही हैं। तो जब हम ट्रांसप्लांट करते हैं तो फिर थोड़ा टाइम लग जाता है आने में, क्योंकि ट्रांसप्लांट करते हैं पौधे को थोड़ा शौक लगता है, कुछ दिन वो ऐसे ही रहता है मुरझाया हुआ और फिर कुछ दिनों के बाद चलना स्टार्ट होता है, तो इसलिए फिर फूल भी उस पर लेट आते हैं। तो हाँ, अब ये खिल रहा है तो इसकी care कैसे करनी है। तो मैंने जो मिट्टी बनाई आ, मेरे गार्डन की, जैसे कि ऑर्गेनिक खाद मिली मिट्टी होती है, ऑर्गेनिक चीज़ों का इस्तेमाल मैं अपनी गार्डन की मिट्टी में करती हूँ, भुरभुरी मिट्टी होनी चाहिए और मिट्टी जो है हार्ड नहीं होनी चाहिए। तो उसी में जैसे खाद वगैरह मिट्टी में बनाई है, उसी में मैंने लगाए हैं। उसके बाद मैंने कोई फर्टिलाइज़र कुछ नहीं इसको दिया है और मिट्टी जो है जैसे ढेरों फूल ये लगातार बनाता ही देता ही रहता है तो मिट्टी को हल्का मॉइस्ट रखना है और ड्रेनेज सिस्टम बढ़िया रखना है। अगर इसके पौधों में पानी बैठेगा तो फिर ये पौधे इसके ख़राब भी हो सकते हैं, रूट रोट हो सकती है और पौधे जो आपके मर सकते हैं। तो ड्रेनेज सिस्टम बढ़िया होना चाहिए और इसे धूप चाहिए तो हाफ़ डे सनलाइट इसके लिए काफ़ी है। तो मैंने तो उसी में रखा हुआ तो उसी में खूब अच्छे से ये चल रहे हैं मेरे। और जब जिस दिन धूप नहीं होती है तो जैसे शाम के टाइम ये जो है बंद हो जाते हैं फूल, तब ये ऐसे खिलते नहीं और धूप आने पे खिलते हैं। तो जब धूप जिस दिन नहीं होती है, बादल होते हैं तो ये फिर उस दिन खिलते नहीं हैं। तो आज देखिए, आज खूब तेज़ धूप आ रही है और वैसे भी कि जिस दिन भी तेज़ धूप होती है तो ये देखिए इतने ढेरों फूल और बहुत ही खूबसूरत लगते हैं ये खिलते हुए। तो बस यही सब इसकी केयर करनी है और अभी इसको harvest कर सकते हैं ये इस तरह से ये सब, ये जो ये जैसे ये हैं, ये है ना, ये ये नीचे की तरफ़ इसकी पेटल्स हो गई हैं तो अब ऐसे harvest कर सकते हैं इन फूलों को। तो बस यही सब केयर है और ये गार्डन में आप ज़रूर लगाएँ और बहुत ही मज़ेदार ये इसके साथ मेरा जो एक्सपीरियंस रहा, कोई ख़ास केयर नहीं करनी पड़ती और सबसे बढ़िया बात यह है कि बहुत जल्दी खिलना start हो जाते हैं। तो डेढ़ महीना कोई ज़्यादा लंबा टाइम नहीं होता है। तो अब इस बार तो मुझे इसका एक्सपीरियंस हो गया तो जब भी आप छोटे छोटे पोट्स में पाँच या छः इंची पोट में लगाना चाहो तो आप डायरेक्टली डेढ़ महीने में फूल पाना चाहते हैं तो डायरेक्टली grow कर दीजिए इन्हें। तो कुछ कुछ प्लांट्स जो ज़्यादा होंगे तो फिर वो उनकी थिनिंग कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। तो डेढ़ महीने में ही आपके ढेरों फूल आना start हो जाते हैं। तो ये रहे मेरे Chamomile plants के का जो मैंने दिया था video number 1354 उसका update है ये। तो मैंने इनको छोटी छोटी बास्केट में भी जैसे वो टेन टेन रुपीज़ वाली जहाँ ट्वेल्व की, जहाँ कोई पुरानी वो ट्वेंटी रुपीज़ की भी ली हैं, थोड़ी सी बड़ी हैं हल्की तो उनमें भी मैंने इनको लगाया हुआ है। तो खूब अच्छे से इनके जो प्लांट्स हैं वो चल रहे हैं। तो फ़िलहाल मैंने हाफ़ डे सनलाइट में ही रखा है। तो आगे देखिए, अगर बहुत ज़्यादा गर्मी होगी तो फिर उसी के मुताबिक मैंने थोड़ा धूप का टाइम जो कम भी कर सकती हूँ। जहाँ ज़्यादा इससे ज़्यादा जो बड़े बड़े प्लांट्स रखे हैं वहाँ भी रख सकते हैं अगर आपके पास ऐसी जगह नहीं है कि जहाँ पे पूरा दिन की धूप आती हो, बड़े बड़े प्लांट्स पड़े हों तो उनके फिर आसपास रख सकते हैं। तो उन्हें छाया भी मिल जाएगी और धूप भी मिल जाएगी। तो कितने खूबसूरत फूल हैं इनके।
नज़र हटाने का मन ही नहीं हो रहा कि हटाई जाए। तो कैमरे में इतने अच्छे नहीं आ रहे हैं जितने कि ये खिलते हुए लग रहे हैं। इसी के साथ नमस्ते जी, शुक्रिया। ये मेरे डेलिया का फ्लावर कितना खूबसूरत लग रहा है ये।